नमस्कार, मैं साक्षी, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में स्कूलों के समय में हुआ बदलाव। मुख्यमंत्री निजी नलकूप योजना के तहत किसानों को मिलेगा अनुदान। कक्षा निर्माण में दोषियों पर होगी कार्रवाई। चुनाव आयोग की टीम की डीजीपी के साथ बैठक। इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट से Jasprit Bumrah बाहर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के विश्वविद्यालयों में नहीं होगी इंटर की पढ़ाई। Bihar के विश्वविद्यालयों में अब इंटर की पढ़ाई नहीं होगी। दरअसल नीतीश कैबिनेट की बैठक हुई और इसमें यह फैसला लिया गया। इंटर की पढ़ाई के लिए सरकार ने नई व्यवस्था को लागू कर दिया है। आपको बता दें कि शिक्षा मंत्री विजय चौधरी और शिक्षा विभाग ने नया फॉर्मूला तैयार कर इसे भेजा और उसके बाद इस प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई। वहीं अब छात्र और छात्राएं स्कूलों में ही इंटर की पढ़ाई कर सकेंगे। राज्य में सिर्फ हाई स्कूलों में ही इंटर की पढ़ाई होगी, विश्वविद्यालय के कॉलेजों में इंटर की पढ़ाई नहीं होगी। कहा जा रहा है कि राज्य में बड़े पैमाने पर शिक्षकों की बहाली हुई और ऐसे में स्कूलों में शिक्षकों की कमी नहीं है। ये बारहवीं तक के बच्चों को पढ़ाएंगे। मुख्यमंत्री निजी नलकूप योजना के तहत किसानों को मिलेगा अनुदान। मुख्यमंत्री निजी नलकूप योजना के तहत किसानों को अनुदान दिया जाएगा। आपको बता दें कि इसके बाद बंजर भूमि में भी सिंचाई कर फसल उगाना आसान हो जाएगा। इससे किसानों के आय में भी बढ़ोतरी होगी। इसके तहत जल संसाधन विभाग निजी नलकूप लगाने में मदद करेगी। आवेदन करने के लिए उनतीस फरवरी अंतिम तिथि है। बैंक खातों में दो चरणों में अनुदान की राशि भुगतान की जाएगी। वहीं एक किसान को एक ही बार ये लाभ मिलेगा। अधिक जानकारी के लिए website M W R D dot B I H dot N I C dot in पर संपर्क किया जा सकता है। kk Pathak ने बुलाई कुलपतियों की बैठक। शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव kk Pathak ने कुलपतियों और कुल सचिवों की बैठक बुलाई है। kk Pathak की अध्यक्षता में विभागीय सभागार में ये बैठक होगी। जानकारी के अनुसार बैठक के दौरान विलंबित परीक्षा के साथ ही अन्य सत्रों के समय पर परीक्षा आयोजित होने की समीक्षा की जाएगी। इसे लेकर उच्च शिक्षा निदेशक डॉक्टर रेखा कुमारी ने कुलपतियों और परीक्षा नियंत्रकों को पत्र भेजकर सूचित किया। जानकारी के अनुसार कुछ दिनों पहले ही शिक्षा विभाग ने एक ट्रेनिंग कार्यक्रम का आयोजन किया और उसमें कुलपतियों के भाग लेने पर राजभवन की तरफ से रोक लगाई गई। ये ट्रेनिंग कार्यक्रम दो और तीन मार्च को आयोजित होगा। इसके बाद शिक्षा विभाग ने कुलपतियों के लिए एक अन्य बैठक बुलाई है और ये बैठक अट्ठाईस फरवरी को होगी। VTR में बाघों के बीच पैदल घूमना होगा संभव। वाल्मीकि नगर टाइगर रिजर्व जंगल में ट्रैकिंग के इच्छुक लोगों के लिए ट्रैक तैयार कर रहा है। फॉरेस्ट ट्रैकिंग को नेचर ट्रेल का नाम दिया गया है। इसके बाद जंगल के कुछ इलाकों में पैदल चलना संभव हो जाएगा। इससे लोग कुदरत की सुंदरता को महसूस कर सकेंगे और इसके साथ पैदल चलने के दौरान ऐसे स्थलों से गुजरेंगे जहां बाघ और भालू के पंजों के निशान को वो देख सकेंगे। फिलहाल इसके लिए चार्ज का निर्धारण नहीं किया गया। वहीं इस दौरान सुरक्षा गार्ड भी तैनात होंगे।
आपको बता दें कि 12 साल से कम उम्र के बच्चों को इसमें एंट्री नहीं मिलेगी। वहीं चार पर्यटकों के समूह में एक गार्ड की व्यवस्था की जाएगी। Bihar में स्कूलों के समय में हुआ बदलाव। Bihar के मुख्यमंत्री के आदेश के बाद स्कूलों के समय में बदलाव किया गया। इसके अनुसार 10 बजे से स्कूलों में पढ़ाई शुरू होगी, लेकिन शिक्षकों को आठ घंटे की ड्यूटी करनी होगी। बच्चों से पहले शिक्षकों को स्कूल आना होगा। चार बजे पढ़ाई पूरी हो जाने के बाद बच्चों के स्कूल से जाने के बाद ही शिक्षक अपने अपने घर जाएंगे। आप, आपको बता दें कि स्कूलों में छह घंटे की पढ़ाई होगी। डीईओ शिक्षकों की निगरानी करेंगे। पहली घंटे से पहले स्कूलों में योग का अभ्यास, व्यायाम, ड्रिल आदि होगा और ऐसे में शिक्षकों को बच्चों के आने से पहले स्कूल में आना होगा। कक्षा निर्माण में दोषियों पर होगी कार्रवाई। Bihar में 36 जिलों के 790 स्कूलों में कक्षा निर्माण के दोषियों पर कार्रवाई होगी। दो कक्षा निर्माण मामले की जांच की जा रही है और इसकी प्रक्रिया अंतिम चरण में है। शिक्षा मंत्री ने इस मामले में जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि दोषियों पर सख्त कार्रवाई की जाएगी, राशि का गबन करने पर वसूली की जाएगी। जानकारी के अनुसार साल 2017 और 18 से स्कूलों के 2000 से अधिक कमरों का निर्माण कार्य चल रहा है। शिक्षा मंत्री ने बताया है कि तीन सौ उनचालीस कोटि के मदरसों के मामले में जांच रिपोर्ट आ जाने के बाद सरकार फैसला करेगी। मंत्री ने गलत रिपोर्ट देने वाले पदाधिकारियों पर सख्त कार्रवाई की बात कही है। स्नातक कोर्स में एडमिशन के लिए मिलेगा चार लाख का लोन। Bihar में कॉलेज और विश्वविद्यालयों में चार वर्षीय स्नातक कोर्स में एडमिशन लेने के लिए चार लाख तक का लोन मिलेगा। Bihar स्टूडेंट कार्ड से चार साल के लिए लोन दिया जाएगा। आपको बता दें कि अलग अलग शहरों में पढ़ाई के लिए अलग अलग राशि तय है। जिला निबंधन एवं परामर्श केंद्र से इच्छुक छात्र और छात्राएं संपर्क कर सकते हैं। राज्य के बाहर रहकर भी अगर छात्र स्नातक कोर्स करना चाहें तो उन्हें ये सुविधा प्रदान की जाएगी। Bihar राज्य वित्त विभाग ने इसके लिए पत्र जारी किया। राज्य सरकार ने ये सुविधा देने का निर्णय लिया था। पटना के छज्जूबाग स्थित सेंटर पर जाकर छात्र इसकी जानकारी ले सकते हैं। सामान्य कोर्स के लिए शहर के अनुसार ही लोन दिया जाएगा। कई छात्रों के अभिभावक फीस देने में सक्षम नहीं होते और ऐसे छात्र और छात्राओं के लिए ये सुविधा काफी उपयोगी साबित होगी। Bihar में दो खनिज ब्लॉकों की होगी नीलामी। Bihar में दो खनिज ब्लॉकों की नीलामी की जाएगी। इसका रास्ता अब साफ हो चुका है। इसके लिए जरूरी प्रक्रिया जारी है। केंद्र सरकार इस काम में जुटी है। रोहतास के पिपराडीहा भूरवा में एक ब्लॉक है, जबकि दूसरा ब्लॉक मुंगेर में स्थित है। इसमें मृदा धातु पाई गई थी। केंद्र स्तर पर दोनों ब्लॉक की निगरानी की जाएगी। Bihar में बड़े पैमाने पर खनिज के भंडार मिल चुके हैं। जमुई के आसपास लिथियम के भंडार होने की संभावना जताई गई। इधर मुंगेर और बांका के आसपास यूरेनियम और थोरियम जैसी दुर्लभ धातु के होने की संभावना जताई गई है। भागलपुर में नए एयरपोर्ट का होगा निर्माण।
Bihar के भागलपुर जिले में नए एयरपोर्ट का निर्माण होगा। इसके लिए जमीन को चिन्हित किया जाएगा। जिलाधिकारी नवल किशोर चौधरी ने इसके लिए कमेटी का गठन किया। एडीएम इसकी अध्यक्षता करेंगे। इस कमेटी में सदर एसडीओ, सदर डीसीएलआर, जिला भू अर्जन पदाधिकारी और जगदीशपुर और गोराडीह के अंचल अधिकारी शामिल है। 475 करोड़ जमीन को चिन्हित किया जाएगा और इसके बाद रिपोर्ट तैयार कर इसे सिविल विमान निदेशालय को भेजा जाएगा। एयरपोर्ट की शुरुआत हो जाने के बाद भागलपुर सहित आसपास के लोगों को काफी सुविधा होगी। Bihar में चालीस हजार से अधिक प्रधान शिक्षकों की होगी बहाली। Bihar में चालीस हजार से अधिक प्रधान शिक्षकों की बहाली होगी। इसके लिए रास्ता साफ हो गया। दरअसल नीतीश कैबिनेट की बैठक हुई और इसमें इसको लेकर मंजूरी दे दी गई। अब राज्य के प्रारंभिक चालीस हजार पाँच सौ छह प्रधान शिक्षकों को नियुक्त किया जाएगा। Bihar राज्य प्रारंभिक स्कूल प्रधान शिक्षक नियमावली 2024 को स्वीकृति दी गई। कैबिनेट की बैठक में 35 एजेंडों पर मुहर लगी है। इधर राज्य सरकार ने केंद्र सरकार की आयुष्मान भारत योजना से वंचित परिवारों को पांच लाख की स्वास्थ्य बीमा देने का फैसला लिया। केंद्र सरकार की योजना की तर्ज पर अस्पतालों में इलाज करवाने से इसका लाभ मिलेगा। देश के किसी भी हिस्से से लाभार्थी इसका लाभ उठा सकते हैं। Patna zoo के जल उद्यान का होगा विस्तार। पटना के संजय गांधी जैविक उद्यान में जल उद्यान स्थित है और इसका विस्तार किया जाएगा। सरकार इसके लिए दो करोड़ की राशि खर्च करेगी। मालूम हो कि पटना का जू लोगों के लिए सेल्फी पॉइंट बन चुका है। यहाँ लोग प्रकृति का आनंद लेते हैं और साथ ही जानवरों को भी देखने के लिए आते हैं। यहाँ अलग पार्क का भी निर्माण किया गया। जल उद्यान में झरने का पानी बहता है और इसका उद्घाटन साल उन्नीस सौ तिरानवे में लालू यादव ने किया था। अब इसके आकार को बड़ा किया जाएगा और इसके बाद ये लोगों के लिए मनोरंजन का केंद्र होगा। झरने की सुंदरता और अधिक बढ़ जाएगी। यहाँ कमल का फूल सहित कई अन्य तरह के फूलों को लगाया जाएगा। फिलहाल हर दिन यहाँ हजारों की संख्या में पर्यटक पहुंचते हैं। चुनाव आयोग की टीम की डीजीपी के साथ बैठक। लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की टीम पटना पहुंची। यहां निर्वाचन आयोग के आला अधिकारी मुख्य सचिव आमिर सुबहानी और डीजीपी आरएस भट्टी के साथ बैठक होगी। इसमें चुनाव की तैयारी की समीक्षा की जाएगी। इससे पहले आयोग की टीम ने पटना के एक होटल में Bihar के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी, पुलिस के नोडल पदाधिकारी और पुलिस बल के पदाधिकारियों के साथ बैठक की थी। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार के साथ अब तक किए गए चुनाव कार्यों पर समीक्षा हुई है। चुनाव आयोग की ओर से पुलिस बल की तैनाती की कार्य योजना पर भी समीक्षा जारी है। शिक्षा मंत्री ने RJD पर लगाया आरोप, बहाली का क्रेडिट लेने के कारण टूटा गठबंधन। Bihar सरकार के शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने RJD को अपने निशाने पर लिया। साथ ही उन्होंने कहा है कि बहाली का क्रेडिट लेने के कारण गठबंधन टूटा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की सोच के कारण शिक्षा विभाग सहित अन्य विभागों में भर्ती हुई, लेकिन राजद के नेता बहाली का श्रेय लेने की होड़ में रहे। इस वजह से गठबंधन टूट गया। मंत्री ने कहा है कि राजद के नेता ये साबित करने में लगे हैं कि बहाली उनके कारण हुई, लेकिन ये नीतीश कुमार की कल्पना की वजह से हुई है।
शिक्षा मंत्री ने कहा है कि साल 2005 में NDA की सरकार में Bihar में 4 लाख शिक्षकों की बहाली हुई और इसके बाद सीएम नीतीश ने तय कर लिया था कि बीपीएससी के जरिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षकों की बहाली ली जाएगी। इसका क्रेडिट राजद के नेता ले रहे हैं। kk Pathak पर नीतीश कुमार बोले, RJD जिंदाबाद कहने पर भी नहीं हटाएंगे। Bihar विधानसभा की कार्यवाही शुरू होते ही विपक्ष के विधायकों ने जमकर हंगामा किया। ये kk Pathak पर कार्रवाई करने की मांग कर रहे थे। राजद, कांग्रेस और वामपंथी विधायकों ने खूब नारेबाजी की है और इसके बाद सीएम नीतीश कुमार ने कहा है कि विपक्ष के मुर्दाबाद कहने पर भी हम जिंदाबाद कहेंगे, ताकि आप लोग रहिए। सीएम ने राजद विधायकों की ओर इशारा करते हुए कहा कि आप लोग गड़बड़ कर रहे थे, सरकारी अधिकारी को हटाने की मांग करना गलत है। kk Pathak एक ईमानदार अफसर है, उनके RJD जिंदाबाद कहने के बाद भी हम kk Pathak को नहीं हटाएंगे। इंग्लैंड के खिलाफ चौथे टेस्ट से Jasprit Bumrah बाहर। इंडिया बनाम इंग्लैंड के चौथे टेस्ट मैच से Jasprit Bumrah को बाहर कर दिया गया। बीसीसीआई ने ये जानकारी दी है और उनके अलावा केएल राहुल को भी रेस्ट दिया गया। वो चोटिल हो गए थे। बताया जाता है कि तेज गेंदबाज Jasprit Bumrah को रांची में होने वाली टेस्ट के लिए रिलीज किया गया। उन पर काम का लोड ना पड़े इसलिए उन्हें आराम दिया गया। इधर केएल राहुल चोटिल होने के कारण रांची टेस्ट का भी हिस्सा नहीं बन पाएंगे। चौथे टेस्ट में देवदत्त पडिक्कल टीम का हिस्सा रहेंगे। इधर मुकेश कुमार भारत की स्क्वाड टीम में शामिल है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया और जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रवि कुमार राम, दिनेश मिश्रा, रामश्री पासवान, शिव नंदन कुमार, रजनीत मिश्रा, रामशंकर सिंह, उमेश श्रीदेव, नंदकिशोर सिंह, सदुल्ला पालवी, छोटू राजा, संघर्ष कुमार, धर्मेंद्र कुमार, जयराम पासवान, संजीव कुमार, निक्कू कुमार यादव, निशा सिन्हा, मोहम्मद शकीर हुसैन, सुनील कुमार। आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Bihar में बच्चे कितने घंटे के लिए स्कूल जाते हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar की तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।